अगर आप किसी भी मिडिल ईस्ट कंट्री जैसे saudi arabia, Qatar, Dubai, Bahrain, Kuwait या फिर आप किसी भी यूरोप कंट्री से इंडिया जाते हैं तो आपको एयरपोर्ट पे अपना Self declaration form शो करना पड़ता है। अगर आपके पास ये फॉर्म नहीं होता है तो वहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। जैसा कि आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता होगा, पहले जब भी आप किसी ट्रेवल से अपना टिकट बुक करवाते थे वहीं से आपको Self declaration form fill करके दिया जाता था। और जब से टिकट की बुकिंग ऑनलाइन चालू हुई है, बहुत सारे ऐसे कंपनी हैं या फिर बहुत सारे ऐसे कफील हैं जो कि अपने वर्कर का टिकट बिना ट्रेवल्स गए हुए ही अपने मोबाइल से या फिर अपने पीसी से ऑनलाइन ही बुक करके निकाल देते हैं और उसके साथ कोई भी Self declaration form नहीं देते। सो, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपकी फ़्लाइट डायरेक्ट है या फिर इनडायरेक्ट है या फिर इंडिया में किसी भी सिटी से कनेक्टिंग फ़्लाइट है तो आप अपने लिए Self declaration form को अपने मोबाइल से या फिर अपने पीसी से कैसे फिल करेंगे। सो, इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लास्ट तक पूरी वीडियो ज़रूर देखें। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
अगर आप इस फॉर्म को अपने मोबाइल से फिल करना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ से आप इस थ्री डॉट को प्रेस करेंगे।
डेस्कटॉप साइट को इनेबल करने के बाद आप इस वीडियो को फॉलो करके अपने फॉर्म को फिल करें।
सबसे पहले आप अपने पीसी में या फिर आप अगर लैपटॉप यूज़ करते हैं तो आप अपने लैपटॉप में जिस भी ब्राउज़र को यूज़ करते हैं आप उस ब्राउज़र को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे सर्च बार में टाइप करेंगे Air suvidha और Air suvidha टाइप करने के बाद आप इसको सर्च करेंगे। आप जैसे ही Air suvidha टाइप करके सर्च करेंगे यहाँ पर आपके सामने सबसे पहला लिंक आएगा W W dot new Delhi airport dot in. आप इस लिंक को यहाँ से ओपन करेंगे। आप जैसे ही इस लिंक को ओपन करेंगे आपके सामने इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से शो होगा।
उसके बाद आप स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आएंगे और यहाँ पर आप अपना फुल नेम इंटर करेंगे। जैसा आपके पासपोर्ट पर लिखा हुआ है आप सेम टू सेम वैसे ही अपना नाम यहाँ पर इंटर करेंगे। नेम इंटर करने के बाद यहाँ पर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के लिए यहाँ से आप कैलेंडर के आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप ईयर को सेलेक्ट करेंगे, आपके डेट ऑफ बर्थ की जो भी ईयर है। उसके बाद यहाँ से आप मंथ को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप डेट को सेलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप अपनी जेंडर को सेलेक्ट करेंगे, आप मेल हैं या फीमेल। उसके बाद यहाँ पर आप अपने फ़्लाइट का नंबर इंटर करेंगे जो कि आपके टिकट पर लिखा होगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यहाँ पर आप अपने फ़्लाइट का नंबर इंटर करेंगे। फ़्लाइट नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आप अपनी सीट नंबर इंटर करेंगे। जैसा कि दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा, सीट नंबर आपको तभी मिलता है जब आप अपना बोर्डिंग पास लेते हैं, लेकिन ये फॉर्म आपको बोर्डिंग कार्ड से पहले फिल करना है, इसलिए आप यहाँ पर सीट नंबर की जगह पर आप ज़ीरो ज़ीरो या फिर आप कोई भी डिफ़ॉल्ट नंबर टाइप कर दें, या फिर आप ट्वेल्व ए या फिर थर्टीन बी कुछ भी नंबर टाइप कर दे डिफ़ॉल्ट। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ पर आप अपना पीएनआर नंबर यानी जो भी आपका बुकिंग नंबर है, टिकट नंबर है, आप उस नंबर को यहाँ पर इंटर करेंगे जो कि आपके टिकट पे लिखा होगा, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पीएनआर नंबर इंटर करने के बाद यहाँ से आप अपनी नेशनलिटी को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल करके थोड़ा और नीचे आएंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पासपोर्ट नंबर इंटर करना है। आपका जो भी पासपोर्ट नंबर है आप वो यहाँ पर इंटर करेंगे। पासपोर्ट नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपसे कहा जाएगा अपलोड योर पासपोर्ट कॉपी। अगर आप यहाँ पर अपने पासपोर्ट की बैक और फ्रंट कॉपी को पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करते हैं तो दोस्तों आप याद रखें उसकी साइज़ एक एमबी तक ही होनी चाहिए। अगर आपकी फ़ाइल की साइज़ एक एमबी से ज़्यादा होती है तो वो यहाँ पर अपलोड नहीं होगा। यहाँ पर पासपोर्ट का फ़ोटोकॉपी अपलोड करना मैंडेटरी नहीं है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे ही ब्लैंक छोड़ दें।
उसके बाद आप यहाँ से डेट ऑफ अराइवल को सेलेक्ट करेंगे, यानी आपकी फ़्लाइट जिस डेट को भी इंडिया पहुँच रही है या फिर आप जिस डेट को भी वहाँ लैंड कर रहे हैं उस डेट को यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। डेट को सेलेक्ट करने के लिए आप यहाँ से कैलेंडर के आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपकी जो भी डेट है आप उस डेट को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप कंट्री ऑफ डिपार्चर में अगर आप saudi arabia से कनेक्टिंग फ़्लाइट लेते हैं और आपकी फ़्लाइट दुबई, कतर, बहरीन या फिर कुवैत होकर जाती है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कंट्री में अगर आप दुबई से वाया होकर जा रहे हैं तो आप यहाँ पर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को सेलेक्ट करेंगे। और अगर आपकी फ़्लाइट डायरेक्ट है जैसे saudi arabia से लखनऊ, दिल्ली, मुंबई, तो आप यहाँ पर कंट्री ऑफ डिपार्चर में saudi arabia को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आएंगे। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप कोई कनेक्टिंग डोमेस्टिक फ़्लाइट ले रहे हैं, जैसे अगर आपकी इंडिया में मुंबई से लखनऊ या फिर दिल्ली से लखनऊ या फिर किसी अदर सिटी से आपकी कनेक्टिंग फ़्लाइट है तो यहाँ से आप यस करेंगे। और अगर आपकी कोई कनेक्टिंग फ़्लाइट नहीं है तो यहाँ से आप नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कहा जाएगा कि आप अपनी आरटीपीसीआर की निगेटिव सर्टिफिकेट को अपलोड करें जिसकी वैलिडिटी बहत्तर घंटे हो और वो भी पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए और एक एमबी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आरटीपीसीआर का निगेटिव सर्टिफिकेट अपलोड करना मैंडेटरी है। यहाँ पर आपको अपने आरटीपीसीआर का निगेटिव सर्टिफिकेट को अपलोड करना होगा, जो कि आपको आपके हॉस्पिटल से मिल जाएगा जहाँ पर भी आपने अपना पीसीआर टेस्ट करवाया होगा। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, आपको इसी तरीके का आरटीपीसीआर टेस्ट का सर्टिफिकेट मिलेगा। आप इस आरटीपीसीआर सर्टिफिकेट को अपलोड करने के लिए यहाँ से आप अपलोड फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपने आरटीपीसीआर सर्टिफिकेट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपने आरटीपीसीआर टेस्ट कब कराई है उस डेट को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। डेट को सेलेक्ट करने के लिए यहाँ से आप कैलेंडर के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपनी डेट को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा अपलोड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट। दोस्तों आपको बता दूं, यहाँ पर वैक्सीन की सर्टिफिकेट अपलोड करना मैंडेटरी नहीं है, आप इसको ऐसे ही ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे
और यहाँ से आप सिटी ऑफ डिपार्चर में
अगर आप saudi arabia से, रियाद से, या फिर आप अगर जिद्दा से या दम्माम से जा रहे हैं, आप जिस भी सिटी से जा रहे हैं आप उस सिटी का नाम यहाँ पर इंटर करेंगे। सिटी ऑफ डिपार्चर इंटर करने के बाद यहाँ पर फर्स्ट एयरपोर्ट ऑफ एंट्री में अगर आपकी फ़्लाइट न्यू दिल्ली तक है तो यहाँ से आप न्यू दिल्ली को सेलेक्ट करेंगे, और अगर आपकी फ़्लाइट लखनऊ तक है तो आप लखनऊ को सेलेक्ट करेंगे, और अगर आपकी फ़्लाइट मुंबई तक है तो आप यहाँ से मुंबई को सेलेक्ट करेंगे। फर्स्ट एयरपोर्ट ऑफ एंट्री को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर first airport of entry state union territories में ऑटोमेटिक आ जाएगा, आपने जो भी यहाँ पर एयरपोर्ट सेलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पर आप final destination house number enter करेंगे, जो भी आपके पासपोर्ट पर आपका एड्रेस लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर आप final destination street village enter करेंगे। दोस्तों यहाँ पर जितने भी इस टाइप का स्टार मार्क लगा हुआ है वहाँ पर आपको फिल करना मैंडेटरी है। Final destination street village type करने के बाद यहाँ पर आप फाइनल डेस्टिनेशन तहसील आप चाहें तो टाइप कर सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे ही ब्लैंक छोड़ दें, ये बिल्कुल ही मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। उसके बाद यहाँ पर final destination state union territories में आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, जैसे बिहार, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, आप यहाँ से अपने स्टेट को सिलेक्ट करेंगे। स्टेट को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आप फाइनल डेस्टिनेशन डिस्ट्रिक्ट सिटी में आपकी जो भी डिस्ट्रिक्ट है आप उस डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर इंटर करेंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ पर फाइनल डेस्टिनेशन पिन कोड में आपका जो भी पिन कोड है आप उस पिन कोड को यहाँ पर इंटर करेंगे। Final destination pin code enter करने के बाद यहाँ पर आप अपना एक मोबाइल नंबर इंटर करेंगे। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आप एक अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर इंटर करेंगे। ये मैंडेटरी नहीं है, आप चाहें तो यहाँ पर अपना दूसरा नंबर इंटर कर सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे ही ब्लैंक छोड़ दें। उसके बाद यहाँ पर आप अपना एक वैलिड ईमेल आईडी इंटर करेंगे। जीमेल आईडी इंटर करने के बाद आप थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और उसके बाद यहाँ पर आपसे कुछ सवाल पूछा जाएगा। आप उन सारे सवाल को अच्छे से रीड करेंगे और उसका जवाब आप यस और नो में देंगे। जैसे कि यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपको फीवर है, तो यहाँ से अगर आपको फीवर है तो आप यस करेंगे और अगर आपको फीवर नहीं है तो यहाँ से आप नो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा आपको खांसी है, यहाँ से भी आप इसको नो करेंगे। यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा आपको डायबिटीज़ है, यहाँ से भी आप इसको नो करेंगे। यहाँ पर आप इन सारे सवालों को नो करेंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा details of the cities countries visited in last 14 days. आपने किसी भी शहर या किसी भी कंट्री में लास्ट 14 दिन में अगर सफ़र किया है तो आप यहाँ पर उन सारे सिटीज़ का नाम, उन सारे शहर का नाम आप इंटर करेंगे। और अगर आपने लास्ट 14 दिन के अंदर किसी भी सिटी का या फिर किसी भी कंट्री का कोई विज़िट नहीं किया है, यानी आप कहीं भी नहीं गए हैं, तो यहाँ पर आप जिस भी सिटी में रहते हैं बस उस सिटी का नाम इंटर करेंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा how many passengers are travelling, यानी आप कितने आदमी एक साथ ट्रेवल कर रहे हैं। अगर आपके साथ आपके फैमिली के कोई मेंबर हैं तो यहाँ से आप प्लस के आइकन पर क्लिक करके उनको यहाँ से प्लस करेंगे। उसके बाद आप उन सारे मेंबर की डिटेल्स को यहाँ पर इंटर करेंगे। जैसा कि आपने पहले ऊपर किया है सेम वैसे ही आपको यहाँ पर करना होगा। और अगर आप सिंगल हैं यानी आप अकेले सफ़र कर रहे हैं तो यहाँ से आप वन को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ से आप I agree to the guidelines को कंसेंट देंगे और उसके बाद यहाँ से आप इसको भी कंसेंट देंगे और उसके बाद आप यहाँ पर भी कंसेंट देंगे। उसके बाद आप अपने फॉर्म को एक बार अच्छे से चेक कर लें। अगर यहाँ पर कोई भी मिस्टेक हुई है तो आप उसको करेक्ट कर लें और अगर आपने सब कुछ यहाँ पर सही फिल किया है तो आप यहाँ से सबमिट पे क्लिक करेंगे। आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे, आपने जो भी अपना ईमेल आईडी यहाँ पर इंटर किया है उस ईमेल आईडी पे एक मिनट के अंदर आपका Self declaration form भेज दिया जाएगा, जो कि कुछ इस तरीके का दिखेगा। आप इसका एक प्रिंट आउट ले लें और इसकी हार्ड कॉपी को लेकर आप ट्रेवल कर सकते हैं।
सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया है कि आप अपने लिए ऑनलाइन Self declaration form को कैसे फिल करेंगे। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को हमारे facebook पेज पर देख रहे हैं तो आप हमारे facebook पेज को लाइक और फॉलो करें। और अगर आप इस वीडियो को हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।